कोने पले को मंदे कोने पले को मंदे एक्यमकार सद्कुर्परसाद श्रीराग महला पंजवां सुकुदाता पै पंजवनो तिस आगे कर अर्दास महर करे जिस महरवान तांकारा जावे रास जस पंजाबी देख रहे सारे दर्शकांदा जी आयानू मेह ताडिनाल हर कीरत सिंग आलू वालिया नौर्थ अमेरिका देविच वस्दे सारे वियर्स नो मेरी तरफों प्यार भरी साथ स्रीया काल सिफ़त सलादे इस प्रोग्राम देविच ताड़ा सारे अंदा सुआगत है रुभानी करला ओशो जस विच असी सिख पंथ दे महान कीरतनी जथे उस तो बाद साथे सिख फिलोसफ़र सिख बुद्धी जीवी सिख हिस्टोरियन जनानू असी लगातार इस शोदे विच लेंदे हुआया और उना दे विचार उना दे थौट्स और उना ने हिस्ट्री दे विच की कुछ नवा कड़िया है और तो आड़ेगों सामने लहके हों देने अज वी मैं जनू जिस शक्षित दे नाल मुखातिब करान जा रहे हैं वैसा है इंट्रदक्शन दी दी लोड है नहीं नानू लेकिन फिर वी मैं तो आनू दस दमा सिख पंत दे महान फिलोसपर अज मेर नाल मौझूद ने प्रोफेसर सरभ जी सिंग गोबिंदपुरी, USA अना दे बारे तो आनू दस दमा एक्स ओनरी प्रोफेसर रह चुके ने GGMC लुदिहाना and he is specialized in explaining Gurbani in English Punjabi and Hindi on TV channels of USA and Canada सी कहीं वारे ननू वेकिया and he is the one जिननने revolution भी शुरू किता Gurbani नू Punjabi तो English दे विच translate करन दे लई ननने अपनी योगदान भी पाया ते नाली इनने revolution भी लिया हुँदा अज मेर नाल रूहानी कलना दे विच मुखातिम ने खुद आप प्रोफेसर सरब जी सिंग जी सरब जी सिंग जी सबतों पहला आते फते प्रवान करो वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फते ते मैं अज इस शोद माध्यम रही तो हनू जुरूर दसना चानना लामा बारे अनन्द कारज अनन्द ए साठी कल्चर दे विच साठी कम्यूनिटी दे विच किनना कू जुरूरी है लामा बारे अज असी तो हनू जानू करवाना चानने है और मिनू लागदा है इफ वेन वी टॉक अबाउट लामा ते अज खुद आप प्रोफेसर सरभ जी सिंग जी सानू दसन गे लामा बारे आविड लाइक तो स्टार्ट हिज पॉइंट अफ व्यू ओन लामा पैस अब सब तो पहला आते मैं जरूर जाना चाहाँगा साथे दरशकनों मैं जरूर दसना चाहाँगा अनंद गारा जैसी हमेशा सुन देऊ आए है लामा फेरे लामा कितों बर्थ होया कितों ओरिजिनेट होई समूद दरशकनों मेरे बलनों वी यार सायद वाइकरुजी का खाल साथ वाइकरुजी की फुत है आदरियोग विर्जी होरा ने जो विचार तो अडेनल सांजी कीते ने मैं सम्द विच बेंड़ती करन तो पहला एक कटना तो अडेनल सांजी करनी चाहाँगा जी एस सन उननीस साथ च्यानमे दी गल है बैक इन नाइटी नाइटी सिक्स बाइचांस आई वस विस्टिंग यूएसे और आई वस राइट एर इं रिच्मंड हिल निव यॉर्क आला फे सटन आई रिसीव डिकाव मैंनो एक फोन कीता एक सेंगना है तो मैंनो बड़े प्यारना लखन लगे सिरियक आलत अखथ साथ दे कारजकारी जथेदार प्रोफेसर मंजीत सिंग जी आया हुए ले तो तो मैंनो याद कर रहे उनना दा सुनेहा लेके जिस विले मैं प्रोफेसर साहब नो मिलन ले पहुंचेया मैंनो बड़े प्यारना गल्वक्टी वच लाकर कैन लगे मैं थे इंटर्फेस दे प्रोग्रम पिछदार रही हा पर कुछ होओ प्रोग्रम जने पुछ होगा जेमे ने कल सेग्मेंट है इस प्रोग्रम दा मैं यंदे वच अज़़ाह बड़ा जरूरी इसलिए मैं अपने वल्लों तौनू ए गलाख दा तुसीं कल मेरी थां थे उस प्रोग्राम विच हाजर होना है जिड़ा इंटरफेद दा प्रोग्राम है and it is being telecasted on a very big level 1996 विच है असी गल समय सकते हैं भी उस वले हाला इना ज्यादा टेलीवीजन दी ए नहीं ज्यादा इस सारे वीडिया दी ए नहीं होन दी सी कि अधिया जोर शोर नहीं सी जिस वरे खेर मैं उन्हान पुछा भी इस सारा प्रोग्रम किस समंद विच हो रहा है तो मैंनोँ अन्हाने इंटरफेद दे उस वले दे मुखी Mr. Kaaf Man nal मिला है Mr. Kaaf Man nal मैंनो और उन्हान मैं सारा स्वाल पुछा भी कल दा प्रोग्रम किस समंद विच है उन्दे विच मैं किस समंद विच बोलना है वीवर्शनाल गालबात संजी कर गी है मैंनु कहान लगे है असी ना एक बहुत वड़ा प्रोग्राम लेके चल रहा है क्योंके इंटरफेथ विच असी अज ए महसूस कर दे हैं कि सड़ी कम्यूनुटी जड़ी है इन ए वे दैडिस बिंग प्लिटेड है मैं कहा हो कह मैं कहन लगे असलोच ना आसी दे इंस्टिचुशन अफ मैरिज दा सतकार नहीं कीता जिन्हों आसी ग्रिस्तरम आखने हैं गुर्बानी दी पाशा वेच कहन लगे असी उस दा सतकार नहीं कीता ते आज नतीजा एँ हो रहा है के साठी जड़ी जनरेशन है वो अनेक तरह दी या मुसीब तावेच फसी होई है साउ तरह दे मांड से विकार पैदा हो रहा है उस दा एक मुख कारण है के असी इस मैरिज इंस्टिशुशन दी पवितर तादा त्यानी की था असी चोने आके असी पूरे वल्ड नुए गल्दस ही है बाई पाई मैरिज दा इंस्टिशुशन अफ मैरिज इस शुड बी लाइक देट मैं कहा के मैं कहला के दर असल गले अभी आज जिस वेले तुसी अड्रेस कर रहा होगे तुसी देखोगे तो अड़े समने हाल विच अठारा हजार नमे व्याए जोड़े उससे वेले तो अड़े नाल ओ ओध ले रहा होंगे जित्थे 18,000 नमे वियाए जोड़ेन है उते तकरीबन 30,000 पब्लिक भी नाल शामल होएगी ए प्रोग्राम नालो नाल टेलीकास कीता जा रहा है एक सब वी देशा में चे इसने जाना है ते साड़ा अंदाज है के मोर देन 120 मिलियन पीपल इस प्रोग्राम नालो आँगे बनाड़े या होँद Кण इस प्रोग्राम नालो नाल anx ‫वाज कर रहा हुद दे ऐसी यहोजा प्रोग्राम बणा लेहा है साड़े समान्य वे जिनने वी नालो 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 यह ओच ड़ेना वो भी टेलीविजन दे रहा ही, वो स्वेले नाड़ नाड़ ए ओथ ले रहा होंगे, मैं कहा की ओथ ले रहा होंगे, मैंनु कहान लगे, पहली गाल, ओथ दा पहला हिस्सा है, that this life of ours is not just to be, eat, drink and be merry, एस सिर्फ ते सिर्फ खान पीनते मौज़ड़ा होंगे, नहीं है, Correct, and even it's not for the party. Yes, it is not for the party. Rather, the final destination or the goal of our life is to be one with Almighty God. It is like a chance to be one with Almighty God. Correct. मैं कहा दूसरा, कैन लगे, ए ओस्वेले बाकाइदा ओथ ले रहा होंगे, that we will take care that our children, at least, until the age of their marriages, they would stay away from adultery. जी. हाँ जी? ओ वादू संबन्दातों, वादू मनुखी सेक्स संबन्दातों दूर रहनगे. असी अपने बच्चेयां दी इस तरहां दी देख पाल करांगे. जी. मैं कहा तीसरा, कैन लगे तीसरी गा ले, we will never ever think of divorce. सज जाने हो. But what do you think? I'm really sorry, I'm interrupting you between 1998 and 2018, after 20 years, how you can see the scenario now? Of course, I will explain. But let me finish. जी. मैं उनने गालाखी ना, बाई आ कि आसी सारी संदगी आसी डाइवर्से बारे वे सोचांगे भी नहीं, मैंनो मानो यह एस गलते, कि एहा गलते सिख जीवन जाच वेचे, सिख वेया अफ लेविंगे वेचे है. तुसी सिख रहा है, तम रहादा पढ़के देखू. उते तलाक दा कोई जिकर नहींगा, अनांद कारेज दा जिकर ते है. इसलिए मैं समझ दा कि एस मौमले वेचे कटो कट सिख पंथ जिड़ है, ओ पूरी दुनिया दे रहनमाई कर सकते हैं, लीड कर सकते हैं. जदो मनुखी संबंदानों इस तरह इंस्टिशूशन आफ मेरिज दे रहे हैं, निबाण दी गल्लाउं दी है. एक गल्लहोर कहके, फिर मैं तो अड़े पुछे स्वाल वाला हुना, तुसी शायदे पड़े होगे, इस वेले इंगलेंड दी प्राइम मिनिस्टर है, टेरीजा में, थोड़े देन पहला उसने एक बार वेचे ब्यांड देता, दैर वाज अबाउट ओनली दी ब्रेक्सिट, के ब्रिटेन जे सबतों वद सोना, जेड़ा प्राग्रेस करन दे लाई, जेड़ा योगदान है, वो सिख पॉनगे, क्योंके एजनांदी जेड़ी मेरिल लाइफ है, तैस मुच मोर बैलेंस दे अधर्स दे अधर्स, करेक्ट, एंड बैटर, होन आपा वापस आईए, जेड़ी गलत उसी प साधी कम्यूनिटी ती, उसी पासे तुर रही है, जिस पासे तुसी नाइटी नाइटी एटी काल कर रही है, बिना शक मैं समझे दम सब्सक्राइब एक बहुत बड़ा चैलेंज है, जे मैं एक गल आखा आँ, आज भी गल सच है, कि कमपेरिटिवली, जदों तुसी पूरे वर्ल्ड दे सिनेरियो ते चाहती मार दियो, तो अनू सिख कम्यूनिटी विच डाइवोर्च मिनीमम मिल के, सब तों कट, क्योंके साधा कल्चर, ते साधा एतारमिक परभाव, एक दों में रण के, उस सुभाग जोड़ी नू, उस कपल नू, जोड़े रेन देले, सदा ए होता का क्या, तान पर एना आखियां बेन एक अठे होए, एक जोट, दो मूरती, तान पर कहीं है, सुभाए, मैंनो यादे चंगी तरह, थोड़ देन पहला में जिस विल एक अनन्द कारज विच मैंनो शामल होन दा मौका मिले है, मैं उते वी, जोड़ी ने गल पुछ रहा होले हो मौच एज वन एन वन, जरूर सारे जने हरान हो ओनं के क्योंके अंडरस्टोड एंडरस्टोड भई, वन प्लस वन इस इकल टो टो, एक शाना अक न नही्, बन एंड वन एज एक वन इस इकल टो एलावन, पंजाबी तोसी आखने भे एक टे गियारा होना है, मैं पर गुरु दी मात मताबक सोच के वेखो, गुरु ने क्या सी पामे एक ते एक दुनिया दो समझ दिये, पर तुसी जदों तक एक ते एक एक ही निना हो के बखाऊंदे, ओदों तक तो अड़ा जीवन सफर नहीं होना, एक जोद, दो मुर्ती, तो अड़िया शकला पामे दो तुसी पामे दो व्यक्ती देश देऊगो, पर तुसी जदों तक एक एक एंटिटी नहीं बन देए, तो अज पामे साधे सामने एक बड़ा चैलेंज है, के खास करके साधे कम्यूनिटी दे ओ लोग जिन और दूसरी कम्यूनिटी दे लोगा नाब, वापद है, उन अदार जान जेड़े ना, वो कुछ बदल रहे है, पार इस दे बावजूद, सिखी विच विश्वास करनवाले, बानी पढ़नवाले, नाम जपनवाले लोग, सदा, डाइवोर्स्तों, तलाकतों, दूर रेंदा यतन करते हैं, इसी करके ही पाई साभ नू ओल आवर वर्ल्ड दे विच जिते किते वी लामा होंदिया हन, इना नू सद्दा दिता जानदा है, ताकि आके उथे ओ, लाडा आते लाडी नू सब जो सकन इस वन भारे, कि आखिरकार एक और एक दा महत्वकी है, और उस्तों भी उते चार लामा दा महत्वकी है, कि सिखाया सानू बाबाजी ने कि सिखा गए सानों गुरू साहिबान इस अनन्द कारज बारे जानन दी कुशिश करांगे एना दे सवारां दे जवाब इस निके जे वक्फ दुबाद कौन बले को मन दे ते वक्फ दुबाद सारे दर्शकां दा सुवागत करदें जी रूहानी गलन दे विच अज असी तो हानू रूबुरू करा आ रहे हैं प्रोफेसर सरप जी सिंग गोबिंद पूरी यूसे आले जिन्हाने सानू बरेक तो जान तो पहला तस诈या अनंद कारेज यानि कि लावां फेरे जेडे ने उन अधा आखिर कार पैकड़ांड की है लेकिन हुन जानदी कोशिश करांगे कि हिस्ट्री की है और जिड़े गुर्पानी दे विच लामा फेरे वारे जिकर होया है लामा वारे ओधा महत्व की है आओ जान दें एजान करी दर असल एक बड़ा जरूरी स्वाल है कि अज जिड़ा असिंग गुर्दवारा साहबान विच व्या दे लई अनंद कारज दे ले लामा फेरे ले ने इंदा महत्व की है पर इस तों भी पहला लफज अनंद कारज अनंद कारज एक आपने आपज एक संपूरन रसम है एक कली ये गल सच है कि सत्गरू माराज गुरू नांक देव साहब सचे पातशादा जिमें जिमें सत्गरू दी फालोईंग वद दी गई जिमें जिमें सिख बन दे गाया है ओमें ओमें कुदर्ती गल सी कि सिखी अथवा गुर्बानी दे आदार दे हिसाब नाल ओना दियां रितना रस्मा ओना दे कारज करम वेच भी फरक हो दा जिए सिरी गुरू रामदाजी माराज चौथे सत्गरू ने बाकाइदा चार लामा उचारन कर देती हैं जेडियां मिलाप दे संबंद वेच ने जिए सो उस दिन तो एगल नियत हो गई के सिख दा अनंद कारज सिख मिलच भाया ओ किसे हो रस्म डॉल ना नहीं बढ़ के लामा पढ़ के अनंद कारज दी रस्म डॉल हो II. ुआ簡ा सिम्पली एंड स्मूथ रख देले कोई समानियत नहीं कीता गया वे तुस्य रात नहीं करनें है जह ल रहार स्वेरे करने हैं तो ठीक है कि आसी सिख आम करके मैं सुन दा रहे हैं आज तो तक्रीबन पंजा सट सतर साल साल पहला अनंद कारज अम्रित वेले वाह कर देशा है उस दा पाव सिर्फ एना सी के जोड़ी पहला असादी वारदा सम पूरन कीरतन सुने ता उस शुब वेले अन सिरी गुरु रामदा असी महराज सचे पाथशा दे वेले तो बाद असी कह सकते हैं वे सिख वेच अनंद कारज दी रसम जड़ी सी ओवाप्रन लग भई जि में विद्वाना दा मत है कि महराज अरण जीद सिंग दे राज वेले जा उस समें तो बाद कुछ इस मामले आउन लग भई जी ता उस तो बाद खास करके नंकारी लहर नंकारी मैं असली नंकारीयां दी गल करें जी नकली नंकारीयां दी नी असली नंकारी जिना दे मुखी बाबा द्याल जी सान ओ बाकाइदा नंकारी मंदल हरहाल अनंद कारज दी रसम नाल ही अपने समू साथिय यंदा व्याखरया कर दे सांग पार एग अला आम सिखा में चाहा लाएनी पर चलत नहीं सी एसलई बाकाइदा सिंग सबा लहर नाल समंदत जितने भी सेवादार संग पाईशा भाई वीर सिंग जी अथवा होर जिनने उना दे साथी संग उनना सार्याने रलके महाराजा अधर मुताबक साड़ी इडैंटिटी डिफर्न है जी साड़ी अपनी है ता सन्नु कटो काट साड़ी रीता रस्मा भी उससे तंग नाल जी एक्सेप्ट कितिया जाएं जाएं चाहिएं लोग धर नुनुनिन ऐवलेड वनीया चाहिएं चाहिएं जी सब्स्ताइदा गया उसमें रहालना बिटिश रूल से, अंग्रेजन दोराई से, पार उसनों बाद उन्नी साथ संताली विच वी जदों पारवी सम्विदान लगू कीता गया, शायद आज तक सारे अनु पता होना है, कुछ साल पहला तक बाकाइदा पंजाब विच वी जिन्नेवी अनांद पार उन्द कारज दी रीत हिंदू व्या दी रीत नालों अलग है, बिलकुल, पाव असी विदी द्वारे फेरे नहीं लेंदे, ना असी साथ फेरे लेने है, ना जाथ फेरे लेने है, अलग रीत है पर इस दी बाकाइदा अथेंटिकेशन है नहीं सी, क्योंके हर एक शिक जनों भी अपना व्या रिजिस्टर करवाना पहिंदा है वो हिंदू मैरिज एक्ट देया देन रिजिस्टर होंगे है होने दो हजार बारा विच शिक लीडरां दे यतननाल इंडिया विच भी एक्ट पास कर देता गया है वह हां शिक्खांदा जड़वया है और जिस्टर होवेगा अनन्द कारज दे रही थी ते मतावग है हुने रीसेंटली पाकिस्तान विच पाकिस्तानी पंजाब विच भी पाक खास करके सिख आइडेंटिटी कायम रखन दे लगी खास करके सिख आपसी बोडबाला कायम रखन दे लगी एक अला बड़ी जरूरी से जिए मैं सिख हां ता मैंनो कनूनी तोर्ते भी सिख वां के उना प्छाने जाए जरूरती इस लिए चलो आप मापसा जाईए के अनन् कारेज नो मानता मिल चुकिया ते बिलकुल किते ने किते बहुत ही एहम सवाल सीगा ए अनन्द मैरिज एक्ट दा जो की पाई साब ने इस सवाल दे होते भी परदा उठाया हुन जानन दी कोशिश कर दे हैं गुरुबानी चार लावे ओ किने महत्व रख देने और जद अस कि अनन्द कारेज यानि की अपना लावा करवाने हैं ता ओ किने एहम पो मिकानी बहुंदेने ओ चार लावे और ओ गुर्बानी दे वज़े जड़े ओ सारे गएने जी मैं पहला बेंटी कर चुका सत्गरू सिरीगरू रामदाशी महराज में सुही राग विच चार लामा उचारण की दिया जिडियां लामा आज जिस सिरीगरू ग्रंथ साहिब जी दे पावन अंक सत सो तेहत्तर तों शुरू होके तकरीबन सत सो चुहत्तर दे पौणे चलियां जादियां इन चार लामा विच है कि सब तो पहली कलता सी है संज लेए के गुर्मत विच मनुखी जीवन कियां उदारना दे के मनुखी कारज कर आप मनुखी कारज करम जिनने भी ने उनना अध्यातम वाद दे नजरियत हो वेख्यागे जी मनुख नू समझाओं साथारा लेगा ते अध्यातम वाद नो समझाओं दे मनुखी समंदा दे सहरा लेगा जी में पती-पतनी दा प्यार, अथ्वा माव पुतर दा प्यार, प्योप पुतर दा प्यार, रिलेशनशिंशिम्स जनियां भी लें, पाप जनिवी तो शोशालोगी है. शिरी गुरु गरंद साहिब जी महाराज विच ए हर एक गल अध्यात्म पक्तों कीती गई है ते एक अल समझाउन दा यतन कीता गया जिस टंग नाल इस्तरी अपने पती दी प्रसंता हासल कर सकती है ते पती दे परवार विच अपना सोना रहना बना सकती है बस ओहाई गुण तारण करके ए जीव इस्तरी अकाल पर हुआ एक गुरु नाल मेल हासल कर सकती है तो सब तो पहली गल पहली लाम विच महाराज सद्गु ने जो को साकिया हर पहलडी लाम परविर्ती करम दिरडाया बल राम जी परविर्ती करम की है देखो पुराणा तरम हर गल नो त्यागन ते जोर देंदा सी कारबार चट देओ जंगला में जाओ सन्यास तारण कर लो तार आपनों मिलेगा गुरु साहब ने एक गल इस तरह नहीं परवान किती बढ़के सद्गु दा होकम सी जे असी समझ लगिए रेमन ऐसो कर्षन यासा बन से सद्गु ने समझाओ मन ही माहे उदासा तुम कर नहीं इस तरह क्यों नहीं समझेदा करवेच रहो पर इस तरह रहो जिवें तु जंगल विचे रह रहा हो है पाव तेरी अटेच्मेंट ना हो है होन एथे भी सत्गु ने सब तो पहली गाल किया कि ग्रिस्थी जीवन दी शुरूआत परविर्ती करव है हाँ जी लगने परवार विच लगाओ पैदा होन पार एस वेले तरम किमें कमाईए पहले नुकते दी गल बाणी ब्रह्मा वेद तरम द्रड़ो बहुत सारे शुरूते आनों आम शिखानों एक पुलिखा लाग जानद है भी थे वेद दी गल तरम दी गल की है शायद असी एजे समझ लेए तो बड़ा चंगा रहेगा गाले थे कई जा रही है पाई गुरू की बाणी गुरू की सिख्या गुरू का बोल ही तेरल ही वेद है गुरू का बोल ही तेरल ही तरम है एक गल सेते कर लाए इस गल द्रड़ कर लाए फिर तरम द्रड़ो हर नाम नामजबन है क्योंके गुरुदी सिख्या बार बार नामजबन थे बड़ा जोड़ा है। और रिसाइट और रिसाइट और रिलेशनशिप और बॉन्ड वो बॉन्डिंग जड़िया है रिसाइट करके ही आएगी। दोसरी लाम सद्गॐृ पादिशा ने देखो किया फ्याँ हर दूजड़ी लाम सद्गॐ परक मिलाया बर राम जी। सद्गॐ नाल मिलाप होया जी दे न मल की होया निर्पाओ pa realms हुए हमे मैल गवाया बर राम जी। हमें दी मैल खतम हो गई। जि मैं गलाखा, प्यारे वीर, हूमें दुनिया दे जिनने चगडे न रहना उख नहीं कोई कारण नहीं, इस फिका हूमें तो हूमें तो हूमें मैं है किया, and definitely I would like to give compliment to the Guru Sahib Aanji जिना ने पहले लामा देविच ही होमे नु खतम करन दी गाल की ती है कि तुसी अपने होमे नु खतम कर दो पहले लामे देविच ही हाँ So you can see, you can imagine की अगेर यह जडिये लामा होन की हो देविच ओ की कहा है ने एक रिलेशंशिप नु स्ट्रॉंग करन दे ले जी हर मुआमshotे विच ही सिर्फ होमे कर के मैं तेरे नड़ों वड़ा, मैं तेरे नड़ों महाना, मैं तेरे नड़ों उच्चा नहीं जदोंताक कसी ऐस गलनु त्याग नहीं दिनी ले मैं मेल गवाच नहीं जन्दी, वोदों तक ना ता जीव इस तरी ने अपने पती दे कारशतकार असल कर सकने, ते ना ही इस जीव आत्माने प्रभू परमात्मान दे नेड़े वसा पा सकने, बिल्कुल अगर हॉम में नहीं होगी ता एगो क्लैश भी नहीं होगी, हाँ जी, हमेन उत्याग के निमरता विच जीवन जीओं देयां, जी आख देयां, ते जी अखवां देयां, असी इस तरह अपना जीवन सफल कर सकने, तीसरी लाम विच सद्गरु जी आख देना है, हर तीजडी लाम मन चाओ भया, बैरागिया, बनराम जीयो, संत जना हर मेल, हर पाय वड़ पागिया, बनराम जीयो, बड़े पागां वाले हो गए, वाय गरुण नाल मिला पोया, पर किमे होया, संत जना हर मेल, वाय गरुणे किरपा करके मैनू संत सत गरुण नाल मिला देता, एक गल्मे हो रहे थे आख लमा, देखो, चारे लामा, अनंद कारज, शिख दी जिन्दगी दा महत्वपूरन कारज है, जी, दी प्राइम फोकस एट दी प्राइम एज, ठीक है, पर असी कदे गल्द सोची भी उस वेले असी गुरु दे द्वाले क्यों को बने है, गुरु गुरु गरंद साब जी महाराज द्वाले गेड़े कर दे है, क्यों, कारणे है इस सटल मीनिंग है इस गल्दा, छुपयाव या पाव है, सुखम पाव है, के हर बंदेनों इस गल्द समझा जाए, पाई, जे मेरी जिन्दगी दे सब तो महत्वपूरन कारज वेच, मैं गुरु गरंद साहिब जी दे द्वाले कुम्रेया, ता सिरी गुरु गरंद जी मेरे लई इन्हे महतव पूरन है, के मेरी सारी जिन्दगी दा फोकस हे थे औना चाहिए है, गुरु गरंद साहिब इसल्फ, इस दी फोकल पॉइंट अफ माई लाइफ, मैं जो भी करना है, गुरु साहब तो सिखेला के करना है, उन्हे थे भी सद्गु पाट्शा फु No, I can relate this, if you have any problem after your marriage, you can come to Guru Gurant Sahib Ji, just bow your head, and if anybody is willing to do such a little, ओ भी खुरु करना है, क्यों आछिने थे तोछ वोस्य पूर्ट आहिए है, और लुन से रिजरो करना है, क्यों को उन्हें थे थे इसमने दुसी फिरे कि तेना है. हुकम ते यह है बैसे एक रोज अमरत वेले गुरू के दर्शन करे रोज शाम वेले गुरू के दर्शन करे हाँ पर गल एच चल रही सी पाई जिन्दगी विच विचर दियां जदों वी किते दुख सुख बढ़े तक क्योना असी सत्गुरू दी अगवाई लई है किसे होर कोल जाईए किसे होर नो पुछिए तू दासके में करने है सत्गुरू सिरी गुरू गरंद साहिब जी माराइश सचे पातशादे पास आके असी आपने मन दी अरदास करिये गुरू ने आख है सी ना जी की बिर्था होए सो गुर पै अरदास कर गुरू नो आख जो प्रें मन दी डुंगी गल जि जी असी कहने है सेखने पर सिक्रेट जड़ासी किसे ना छिदह कर सकते साध किसे मितर दोस ना भी सन्जा सर नहीं कर सकते घृु ना जी करते तो पिर है तीए और सदाट महालाइस फुर्मान कर देने हर चौथड़ी लाम औमन शहेज भया हर अपने को नियत समय में इस गाल नो समय सकांगे सिरी गुरु गरंद साहब जी महाराज से पातशादा हुकम बड़ा सपष्ट है महाराजी आखदे ने पगत फरीद साहब दे बचना रही जे तू चौन है जे में असे इस तरी नो एकल समझा सकने है जे तू चौनी है के सोरे परवार वेच पती दे कार वेच तेरी बाने आवे ता हर वेले निवन सो अखर खवन गोण जेवा मनिया मन्त नियों के रहने पावन ने मरता वेच रहने खवन गोण खिमा मंग लाणी जेवा मनिया मन्त शुब बोड बोलने ने मिठे बोलड बुलने तरह अपनाई रभी दरुगाते भी प्रवान होसका करेक्ट, करेक्ट, ते बहुत ही बैतरीन तरीके नाल पाईसाब ने सानु एलेबरेट किता है, चार लाओया दा जेड़ा मतलब है अर्थ है गया, एंड मैं चाह मांगा कि हूं दी जनरेशन नू क्योंकि समय में रिकॉल बहुता नहीं है इस प्रोग्राम देविच, बट मैं जच आप देवर तो दी जनरेशन, तो यू गईस, मैंनो एक अंग्रेज कवीदी कवतादिया दोलना यादा रही है और कहांद है, जिए अगया दा है, जिए जिए विच प्यार जड़ा है नहीं है किसे बंसरी वांग है, इस बांसरी वांग है, ते लव इन दिस लाइव is like a flute, but even a small rift within, makes the music mute, जे कते बंसरी विच ममूली जाही त्रेड आजाए ना, तहे बंसरी फिर वजन जोगी नहीं रहींदी, नहीं रहींदी, नहीं रहींदी, so you have to make your relation more and more strong, so mute, with love, mute, love and courage, end of the day, we always, आसी सिख दे हैं, इस प्रोग्राम दे विच, कि end of the day, जे डे भी सादे नाल फिलोसफर आयोंने ऐही सिखाया, love and courage, जो कि सादे हूं बानी भी सिखाऊं दी है, जे कर तो आनों पाईसा, प्रोफेसर सरभ जी सिंग जी हो रहा था, ऐ प्रोग्राम वधिया लग नियोते नों परवान करन, और तो आड़े प्रोग्राम दे विच भी आ के अजी हां गलना समझाओन ता की आन वली जनरेशन नों एक नवा सुने हां पहुंच सके, ते फिलाल मैंनों इजाद लेनी पहेगी क्योंकि समा बातार नहीं हैगा, लेकर तो आनो एप्रोग्राम दोट कॉम दे होते, ते फिलाल आज दे इस प्रोग्राम दे विच एन नहीं, मैंनों ते प्रोफेसर सरब जी सिंग गोविंद पुरी युएसे वाला नों दो उजादत तनवात सस्रिकाल वाहिगरुजी का खालसा वाहिगरुजी की फते कौन भले को मंदे कौन भले को मंदे